आज जो आपको जानकारी देने जा रही हूँ वो यूट्यूब पर पहली बार आपको जानने को मिलेगी। नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर उमाश्री, आप सबके लिए लेकर आई हूँ बेहद खास जानकारी। नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूँ आपकी अपनी ज्योतिषी डॉक्टर उमाश्री। आज लेकर आई हूँ बेहद खास जानकारी। वीडियो पूरा देखिएगा, अधूरा मत छोड़ना, क्योंकि बहुत काम की चीज़ आज बताने जा रही हूँ। आप लोग जानते ही हैं कि स्वास्तिक का हमारे जीवन में क्या महत्व है, लेकिन बहुत सारे लोग स्वास्तिक को बहुत ही गलत तरीके से बनाते हैं, गलत मुहूर्त में बनाते हैं, जब कभी पूजा हो तभी बना लेते हैं। तो यहाँ मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने जा रही हूँ कि अगर आपको आवश्यकता में स्वास्तिक बनाना ही पड़े तो क्या करना चाहिए। लेकिन इससे पहले निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन भी दबा दीजिए। मित्रों, अभी मैंने एक हज़ार में दो सवाल पूछने का मौका आपको दिया है, तो बिना देरी के संपर्क करिए। एक छोटी सी सलाह आपके पूरे जीवन को बदल सकती है। डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी के थ्रू आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं वो जानकारी जिसको जानने के लिए आप बहुत ही उत्सुक हो रहे हैं। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। मित्रों, आज मैं आपको एक ऐसी लकड़ी के बारे में बता रही हूँ जिससे अगर आपने स्वास्तिक बना दिया तो आपके जीवन में जितने भी शत्रु हैं ना, उनका खात्मा हो जाएगा। खात्मा से मतलब है कि वो अपनी विचारधारा आपके प्रति बदल लेंगे। ऐसे खात्मा नहीं होगा, क्योंकि वो तो परमात्मा की इच्छा के बिना कुछ हो ही नहीं सकता, लेकिन आपके शत्रु को आपसे दूर तो किया जा सकता है ना उपाय करके। तो आज मैं आपको यही चीज़ बताने जा रही हूँ, प्लस मैं आपको बरकत के भी उपाय बताऊँगी। एक ऐसा टिप भी दूँगी जो आपके जीवन में खुशहाली को लेकर आ सकता है। पैसा इतना आएगा कि सोचा ही नहीं होगा, बिजनेस इतना ग्रोथ करेगा कि सोचा ही नहीं होगा। आज ऐसा अद्भुत ज्ञान मैं आपको देने जा रही हूँ। तो सबसे पहले तो जानते हैं कि ये जो लकड़ी है ये कौन से वृक्ष की है। मित्रों, ये आपके चिर परिचित वृक्ष की है और ये है नीम की लकड़ी। नीम की लकड़ी कितनी गुणकारी है ये आपको दातुन करते समय तो पता चल ही जाता होगा, लेकिन इसके और भी कई गुण हैं जो आपको शायद ही किसी ने बताए होंगे। तो आज मैं आपको यही बताने जा रही हूँ। नीम की लकड़ी ले लीजिए और उसको आप छील लीजिए, पतला बना लीजिए कलम की तरह। इस लकड़ी से आप कोयले, कोयले को पीस लीजिए और इस लकड़ी से आप शत्रु का नाम जहाँ भी लिखेंगे वो तबाह हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, आपके बारे में अपनी राय बदलने को मजबूर हो जाएगा। अब आप कहेंगे शुरुआत आपने स्वास्तिक से की थी तो स्वास्तिक के बारे में तो आप बता ही नहीं रहे हो। तो मित्रों परेशान मत हो, मैं मूल टॉपिक पर भी आ रही हूँ। मित्रों, आपको क्या करना है, नीम की जो लकड़ी है इसको ले लेना है और इसकी कलम बना लेनी है। उसके बाद आपको लेना है लाल चंदन, उसमें आपको मिलानी है थोड़ी सी मुल्तानी मिट्टी, एक चुटकी मुल्तानी मिट्टी, और उसके बाद उसका एक पेस्ट टाइप आप बना लीजिए।
उस पेस्ट को आप ले लीजिए कॉपर के बर्तन में और उसके बाद में नीम की लकड़ी से आप मुख्य द्वार पर स्वास्तिक बना दीजिए। आप ये काम पीतल के कटोरे में हल्दी को रख कर भी कर सकते हैं, केसर का प्रयोग भी कर सकते हैं इसमें, लेकिन आपको गंगा जल मिक्स करना पड़ेगा। अब ये काम आप इतनी सूझबूझ से करना कि आप ये जो काम कर रहे हो ना, ये किसी को पता नहीं चलना चाहिए। चुपचाप और गोपनीयता ज़रूरी है इस काम को करने में। अब यहाँ मैं आपको बताती हूँ कि अगर पहले से ही आपके मुख्य द्वार पर स्वास्तिक बना हुआ है या जहाँ भी आप पूजा करते हैं वहाँ ऑलरेडी कोई स्वास्तिक बना हुआ है, तो आपको क्या करना है। मित्रों, जब छोटे बच्चों को हैंडराइटिंग सही करना बताया जाता है तो कुछ शब्द माता-पिता लिख देते हैं और उस पर वापस से बच्चों से लिखवाया जाता है जिससे कि उनकी राइटिंग अच्छी हो सके। तो यहाँ भी आपको ऐसा ही करना है और आपको इस नीम लक, नीम की लकड़ी का प्रयोग पहले से बने हुए स्वास्तिक पर करना है। पहले से जो स्वास्तिक आपने बना रखा है उसी पर आपको नया स्वास्तिक बनाना है। आपको ये गलती भूल कर भी नहीं करनी चाहिए कि एक स्वास्तिक बना हुआ है फिर आपने उसके बगल में ही दूसरा स्वास्तिक बना दिया। ऐसे तो फिर घर में न जाने कितने स्वास्तिक आपके बन जाएंगे। तो ये नहीं करना है आपको। या फिर आप एक काम और कर सकते हैं, आपको ये स्वास्तिक भोजपत्र पर बना लेना है और भोजपत्र पर स्वास्तिक बनाकर जिस जगह पहले से बना हुआ स्वास्तिक लगा हुआ है, बना बना हुआ है, उसके ऊपर आप चिपका दीजिए। तो ऐसे करने से भी आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो स्वास्तिक मुख्य द्वार पर बनाएं, जिस जगह भी आपको नेगेटिव एनर्जी फील हो वहाँ पर स्वास्तिक बना दीजिए। जिस जगह आप स्टडी करते हैं वहाँ भी आप स्वास्तिक बना सकते हैं। आपके पूजा स्थान में तो स्वास्तिक आपको बनाना ही चाहिए। तो आज मैंने आपको जानकारी दी एक ऐसी अद्भुत लकड़ी के बारे में जो आपके घर में लगी हुई भी होती है, लेकिन आपको नहीं पता होता कि उसका प्रयोग आपको किस तरह से करना है। तो आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।